समझा समझा।
हाँ जी, ओम शांति।
ओके, तो सबसे पहले तो मुझे ये समझ में आ गया कि आज कालका जी के सब फुलवाड़ी को आपने इकट्ठा करके जो शाम की आपकी सभा होती है तो मुझे बुलाया है उसमें, तो सबको अपनी बुद्धि के नेत्र के सामने इमर्ज करते हुए, क्योंकि सब भगवान की दृष्टि से और उसकी वाणी से जो सींचा जाता है तो वो जो फूल होते हैं वो साधारण नहीं होते, साधारण इंसान नहीं होते, लेकिन विशेष खुशबूदार भगवान को समर्पण किए जा सकें ऐसे पुष्प होते हैं। तो आप सबको इमर्ज करके मैं ये कहूँगी, happy meeting you, happy seeing you, happy talking to you. और जैसे कि बहनों ने संकल्प रचा, ये हमारा जो नुमा शाम का अभ्यास है, एक तो हम सुबह बाबा को याद करें और अमृत का पान करें, मुरली सुने, ज्ञान मुरली, और शाम को भी बाबा की याद में बैठें और फिर उसके बाद में कुछ न कुछ ज्ञान की क्लास करें। तो इसको बनाए रखना ये आप एक अपने आप में बहुत बड़ी शोभा है और शक्तिशाली बात है, उसके लिए बधाई हो। तो दो बातें आपने मुझे ध्यान में दिलाई हैं कि उसको हम शेयर कर सकें आज की सभा में। आप उसमें बीच में बीच बीच में कुछ और भी बोलना चाहें, पूछना चाहें तो भले रोक लीजिए, फिर मैं उसके ऊपर में भी कुछ प्रकाश डालूंगी। तो पहले पहले तो परमात्मा से मिलन की जो कहानी है शुरू की, तो मैंने ये देखा है हज़ारों भाई बहनों के जीवन में कि हर एक का कैसे भगवान ने, बाबा ने, मीठे बाबा ने उनको ढूंढा, कैसे बाबा ने उनको अपना बनाया, कैसे दृष्टि डाली और कैसे उनको ज्ञान में सेवाधारी बनाया, ज्ञान में चलाया। ये बहुत सुंदर कहानियाँ हैं, पूरे विश्व में ऐसी कहानियाँ हैं जो ऐसे करके बैठ जाओ तो मैं समझती हूँ सालों साल बीत जाएं, आंसू बहते जाएंगे। तो ये जैसे जीवंत वर्तमान भागवत, जिसको सच्ची भागवत बनने का समय है, एक गायन वाली भागवत है और एक अभी भागवत बन रही है भगवान के साथ। तो उन कहानियों में से जो एक छोटी सी इस आत्मा की कहानी है, उसकी शुरुआत ही का जो संदर्भ था वो हो सकता है कि शरीर की उम्र भी हो सकता है, क्योंकि बचपन से जो बाबा से मिलते थे वो जैसे माँ बाप साथ में लेके आते थे। तो वो एक परिवार के रूप में मुख्य रूप से माँ बाप ज्ञान में चलते हैं, लेकिन साथ में बच्चे भी हैं, तो हम भी आते थे। तो आठ साल की उम्र से अठारह साल की उम्र तक जो मिलना था वो ऐसा मिलना था। तो मैं समझती हूँ दस साल में छः सात बार तो मिलना हुआ। दो तीन साल शायद कुछ एग्ज़ाम्स के कारण नहीं जा पाए, लेकिन लगभग हर साल जाना होता था। तो उसमें मिलन एक तरह का था, लेकिन 18 साल की उम्र में जब मेरी कॉलेज की भी पढ़ाई लगभग पूरी होने को आई थी, लास्ट एग्ज़ाम रह गया था, तो उस समय जब बाबा से मिलना हुआ, जिसको कहें समय आ गया था, समय आ गया था, जैसे कर्मों की वो जो फसल है, कोई पास्ट कर्मों की, वो तैयार हो गई थी, वो फल मिलना था। तो बाबा के सामने जब आई तो लगा कि बस ये तो भगवान धरती पर आ गया। पहले तो खेल खेल में बचपन में मिलते थे, लेकिन उस मीटिंग में ऐसे लगा कि बस बाबा, अरे आप धरती पर हो और मैं ये क्या कर रही हूँ, मुझे तो आपके साथ, मुझे तो आपको मदद करनी चाहिए, क्योंकि मुझे, मैं वैसे भी कहीं ना कहीं मदद कहो या कोई ना कोई इनिशिएटिव में रहती थी। जैसे कि वो फ्लड आई है, दिल्ली में फ्लड आई थी, हमारे बचपन के दिनों से लेकर 18 साल तक मैंने दो बार फ्लड देखी। तो वो फ्लड आती थी तो गली के सब बच्चों को इकट्ठा करके भोजन देना, सब वहाँ पर मदद करना, ऐसे ही संस्थाओं में कहीं ना कहीं जुड़ करके कुछ ना कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स में, इनिशिएटिव्स में लगी रहती थी। तो इतनी मेहनत उस वहाँ करती थी, तो यहाँ पर जब अरे भगवान आया है तो मैं ये क्या कर रही हूँ, अब तो मुझे वो करना चाहिए जो वो कहे। और बस नशा चढ़ गया मुरली सुनते सुनते। और जब पर्सनल मिलने की बारी आई तो जो अंदर से ऐसा लग रहा था कि यहाँ जो हो रहा है वो उसका जो उत्तर मिलेगा वो ऐसा होगा, क्योंकि अब बच्चा रो रहा हो प्यार से, बच्चे को लग रहा है बहुत समय के बाद जो बाप को देखा तो लग रहा है कि बस पापा को भी इतना प्यार आएगा। लेकिन लौकिक बाप में और पारलौकिक बाप में जो अंतर है उसकी तो समझ आना, जिसको कहेंगे ना, वो अति महान भाग्यशाली आत्मा ही है जो समझ पाई।
पहली मुलाकात में। तो उस मुलाकात के अंदर जब बाबा के सामने आके मैं खड़ी हुई तो मुझे तो बहुत प्यार आ रहा था, तो ऐसा लगा बाबा को भी ऐसा ही प्यार मुझे देखने को मिलेगा। लेकिन बाबा, नाम उसको दिया जाएगा ऑफिशियल। ऑफिशियल माना कोई ख़राब नहीं, लेकिन ऑफिशियल माना। तो फिर सामने जब खड़े हुए दृष्टि दिया, फिर बाबा ने पूछा बच्ची क्या करती हो? तो मैंने कहा बाबा स्टडी करती हूँ। तो क्या स्टडी करती हो? ये सारा उसमें लिखा हुआ है। तो जब बाबा ने बस इतनी दो लाइन बोली, अच्छा डबल स्टडी करो, फिर भी मैं नहीं गई। तो फिर बोला सेवा करो। तो पहले एक लड्डू दिया, फिर दो लड्डू दे दिए कि जाए किसी तरह से, मतलब ये तो मैं कह रही हूँ। तो फिर तो मुझे आया कि फिनिश, ये क्या हो गया, भगवान मेरे सामने और मुझे मुझे प्यार ही नहीं किया, बस बोला डबल स्टडी करो, सेवा करो। मतलब मैं इतनी ही नालायक हूँ क्या? क्या मैं मैं प्यार के योग्य ही नहीं हूँ भगवान के? मतलब उस समय तो ये जीवन चल रहा था ना, हर तरफ प्यार ही प्यार मिलता था। कॉलेज में प्यार मिलता था, स्कूल में प्यार मिलता था, संबंधियों से भी प्यार मिलता था, सब बहुत। घर में भी आ, एक कन्या होने के कारण सब कुछ खुद करना, काम जो है क्रिएटिविटी से जो कुछ भी करना, हर तरफ बहुत प्यार मिलता था। और ऐसा आज जब मुझे भगवान से प्यार हुआ, मुझे मालूम पड़ा वो आया है, तो ऐसे लगा यही होने वाला है, क्योंकि मुझे मालूम पड़ गया आप कौन हो। तो ऐसे जब हुआ अनएक्सपेक्टेड, तो बहुत रोई, बहुत रोई। जैसे लगा कि मैं योग्य नहीं हूँ भगवान के प्यार के, तो ये क्या हो गया मैंने जीवन में, क्या किया मैंने जीवन। तो मुझे तो जीवन में वो करना चाहिए था जिससे भगवान को मुझे प्यार करने को मन करे। तो हम तो प्यार यही समझते हैं ना देह अभिमान में कि मैंने कहा हेलो जी, तो दूसरा कहे हेलो जी कैसे हो, ऐसे बाह्य मुक्ता का रिस्पॉन्स, या जिसको कहेंगे कि थोड़ा ज़्यादा मेरे से बात करे उसको हम प्यार कहेंगे, या थोड़ा मेरे पर ध्यान दे या अटेंशन से, ये वाला जो अंदर में बैठा होता है। तो उस हिसाब से मैं बाबा के सामने उस वाइब्रेशंस में खड़ी थी, कोई एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, लेकिन इसी प्यार को ही हम जानते थे। तो बस जी, बस जी, धुन लग गई कि अब तो अब तो इस दिल को जीतना है, कुछ भी हो अब मुझे कुछ इस दुनिया में नहीं करना, इस ज़िंदगी में और कुछ नहीं करना, मुझे इस दिल को जीतना है, क्योंकि इस दिल को मैं पसंद ही नहीं आई क्या। सबका इतना प्यार मिलता है और भगवान ने मुझे पसंद ही नहीं किया, तो मुझे किसी का प्यार दुनिया में नहीं चाहिए, मुझे भगवान प्यार करे, तो बस अब इस दिल को जीतना है। तो अब जीतना है तो रोती रही, रोती रही, रोती रही। एक रात तो बीत गई, किसी को आने ही नहीं दिया कमरे में, रोती रही। तो अर्ली इन द मॉर्निंग जब ये आत्मा जो शरीर में है ये जब उठी तो पुरानी संतोष मर गई थी। डन, एकदम शांति, बस ये था, अब इसके दिल को जीतना है, भगवान के दिल को जीतना है, बस। अब वो मुझे वो करना था जो जीतो, साइलेंस, चुप, बस मुझे अब था कि यहाँ से चले जाओ, अब जाओ और वो बन के आओ जो भगवान का दिल जीते। तो जाने की तो टिकट दो तीन दिन के बाद थी, फिर भी मुझे लगा नहीं आज ही जाना है, पर मैं कैसे कहूँ, अभी तो मैं ग्रुप के साथ छोटी थी ना, आई थी, छोटी माना डिसाइड करने वाली पोजीशन में तो नहीं थी मैं। आ, तो तीन दिन जो बाकी थे किसी से नहीं बात की, छत पर बैठ करके रोती रहती थी। और वो बाबा की बात, डबल स्टडी करो, डबल स्टडी करो, डबल स्टडी करो, सेवा करो, बस यही सोचती रहती थी कि बस मुझे अब ये क्या है डबल स्टडी। तो समझ में आया कि नेचुरली मैं मुरली क्लास में तो नहीं जाती थी, मुरली सारी मालूम थी क्योंकि घर में गीता पाठशाला होने के कारण रिकॉर्ड्स पे सारा समय मुरली चलती थी और टेबल पर जहाँ भी देखो मुरली पड़ी रहती थी, तो बीच बीच में पढ़ते थे, समझ भी थी ज्ञान की। लेकिन जैसे गॉडली स्टूडेंट होता है, ईश्वरीय स्टूडेंट होता है, जैसे आपने कहा जो भगवान ने विधि सिखाई है कि कैसे मुरली सुननी है, आपकी कैसी ड्रेस हो, कैसी स्थिति हो, कैसा वातावरण हो, तो वो तो नहीं था क्योंकि स्कूल में बिजी थे, कोई गलत कारण से नहीं थे, लेकिन स्टडी स्टडी स्टडी, लौकिक स्टडी, कुछ सीखना, ये सब उसमें मैं लगी थी। तो जब वापस आई तो छः मास अपना कमरा बंद करके मुरली के सब ढेर लगा करके उसको मुरली, क्योंकि बाबा ने कहा डबल स्टडी करो, तो मतलब वो तो मैं करती ही हूँ, तो ये स्टडी ईश्वरीय स्टडी ज्ञान मुरली है बाबा की जितनी भी चल चुकी थी 69 के बाद, 69 जनवरी से लेकर के जितनी भी मुरलियाँ थी 83 तक, वो सब निकाल के ढेर लगा दिया और एक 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 पढ़ती रही, पढ़ती रही, पढ़ती। तो मुरली पढ़ो और रो, रोती जाओ, मुरली पढ़ो, रोती जाओ। अभी तो सुनने में चलो अभी ऐसा हो रहा है, लेकिन वो दृश्य ऐसा था क्योंकि वो समझ में आ रहा था कि अरे भगवान ये कहता है कि आपको चाहे कोई गाली दे, चाहे कोई पत्थर मारे, चाहे कितना भी सुनना पड़े, चाहे सौ बार सुनना पड़े, सहन करो। और बाबा ने कहा सहन करने से ही देवता बनेंगे। बच्चे चाहे आ, कितना भी आ, मान मिले लेकिन मैंपन नहीं आए। पर इतनी सारी शिक्षाएँ सुनते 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 कि आप तो देवता थे, तो देवी बन, तो बाबा के गले का हार बनने के लिए पहले ऐसा फूल बनना है। मैं सुनूं और रोती जाऊं कि हो कैसे सकता था मेरे जैसे को भगवान प्यार कर दे। मैं तो पूरी उस बातों में लगी हुई थी। हालांकि वो बातें भी गलत नहीं थी, वो भी सेवा थी समाज की, लेकिन अपने प्रकार की सेवा थी। वो इंसानी अहंकार होता है ना कि हम बदलेंगे विश्व को, हम करेंगे समाज सेवा। अरे हम कैसे करेंगे, हम तो खुद ही ना इन गुणों से भरपूर थे, ना इन शक्तियों से भरपूर थे, ना परमात्मा को जानते थे, तो हम कैसे परमात्मा के बच्चों का दुख दूर करेंगे। वो नशा था ना कि हम कुछ कर सकते। दुनिया में उसको सेल्फ रिस्पेक्ट बोला जाता है, लेकिन ईश्वरीय ज्ञान को सुनने के बाद, ईश्वरीय महावाक्य सुनने के बाद मालूम पड़ा कि वो तो बहुत हद की समझ है। मनुष्य को इतनी समझ भी नहीं है कि दुख दूर कैसे करना है, क्योंकि दुखों के कारण को वो नहीं जानता। क्योंकि दुख, सर्व दुखों का कारण किसी के भी जीवन में वो ये है कि वो भूल गया है भगवान को, वो खुद को भूल गया है। तो बस ये एक एक करके वो नशा जो था, इंसानी नशा, वो परत क्लीन होती जा रही थी।
आत्मा चमकती जा रही थी और क्लीन होती जा रही थी। छः मास के बाद नेक्स्ट सीज़न होना था, तब तक तो मालूम पड़ गया। फिर बहुत से फ्रेंड्स के घर में लेटर थे, फ़ोन होते थे, और क्योंकि कोएड कॉलेज था तो बॉय फ्रेंड्स, बॉयज़ फ्रेंड्स का मतलब जो साथ में पढ़ने वाले होते हैं, सब बच्चे बच्चियां का मिलन, तो ऐसे करके सब, सब एकदम से पूरा करके कर्मों का खाता, सब कुछ। काले कपड़े थे मेरे पास बहुत, सिर्फ मैं समझती हूँ सिर्फ काले ही कपड़े थे, वही पहनती थी काले कपड़े। तो वो सबको जला के, जिसको कहते हैं होलिका जला दी या दशहरा कर दिया पूरा का पूरा, और एक ही वाइट ड्रेस थी। और मन में संकल्प किया, समझ में आया कि कमाल है, मैं आपके सामने थी, आप मुझे कैसे कर सकते थे प्यार? ऐसे ऐसे काली को कोई थोड़ी प्यार कर सकता है, इंसान के लायक भी नहीं थी मैं तो, आप तो भगवान। बाबा आप कितने महा, कितने महान बनाना चाहते थे मुझे, आप मुझे इतना प्यार करते हो। आपने मुझे जो प्यार आपके मन में मेरे लिए था बाबा, आपने उसको कैसे रोक लिया अपने सागर को? मैं तो छोटी सी नदी भी नहीं हूँ, तालाब भी नहीं हूँ, मेरा तो इतना सा प्यार, लेकिन आप तो सागर हो। तो सागर को रोकना मुश्किल है अपने प्यार को, तो आपको मेरे ऊपर कितना प्यार आया होगा, लेकिन आपने उसको रोका। क्योंकि अगर आप उस समय जो मुझे प्यास थी कि बाबा मेरे से कुछ शब्द बोले, वो आपने मेरी प्यास उस समय नहीं बुझाई, मुझे प्यासा रहने दिया, जिससे कि मैं सागर में डूबने के, सागर में तैरने के, उसमें मर्ज होने के लायक बन सकूँ, अपने को उस लायक बना सकूँ। क्योंकि उस समय मिल जाता तो हो सकता है मैं खुश हो जाती, नशे में हो जाती कि it's fine, enjoy the life. लेकिन बाबा ने जो मुझे वो प्यास दी, ऐसे ऑफिशियल होके, डिटैच होके सिर्फ दो शब्द बोले, तभी मुझे आया कि मैं दिल जीतूं तो कैसे जीतूं इसकी। तो उस जीतने के लिए जो उसने बोला हुआ है, माना उसकी जो मुरलियां हैं, उसमें खोदना शुरू कर दिया। अच्छा वो क्या कहता है, अच्छा ये क्या कहता है, अच्छा क्या कहता है, क्या तो वो क्या कहता है, पढ़ते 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 सब समझ में आ गया। तो अब जो था ना वो वो जैसे कि ठंडा, ठंडी बर्फ़ की सिल्ली होती है ना, वो जो दिल उस दिन जल गया था रोष के मारे, अपने ऊपर, किसी और के ऊपर नहीं, अपने ऊपर रोष आया था कि तूने किया तो क्या किया, भगवान के लायक नहीं है तू। लेकिन अब मालूम पड़ा कि उसने मुझे प्यार दिखाने के लिए अपने गुरु का, तो इसका मतलब इतना प्यार है उसको मेरे से, तो वो मुझे बताना चाहता है कि मैं प्यार संभाल। तो फिर जब नेक्स्ट बार मिलने गए तो मैं तो अपना यहाँ सब सेटिंग करके गई थी घर में कि कन्या तो कभी भी अपने घर तो रहती नहीं है ना, कन्या तो साजन के पास ही जाती है ना, और ये तो उम्र भी अभी जाने की है। तो अब जब मेरा जीवन का सच्चा साथी मेरे सामने है तो और कोई देहधारी साथी कैसे हो सकता है? तो जो आत्मा ने मुझे श्रृंगार कराने के लिए अपना जैसे हाथ दिया, मुख डबल स्टडी करो, ये श्रृंगार कराने के लिए ऑफर किया, तो श्रृंगार करा के मेरा, तो मैं किसी और के पास थोड़ी जाऊंगी, श्रृंगार करके आपके पास ही तो आऊँगी ना। तो ये मैं अंदर से माइंड को सेट करके कि मैं तो आपकी हूँ अब, लेकिन नियम प्रमाण, मर्यादा प्रमाण, संस्कृति प्रमाण, रीति रिवाज प्रमाण, कन्या थोड़ी अपने मुख से बोलेगी, ये तो वर को हाथ मांगना होता है ना। तो बाबा अगर आप कहेंगे तो मैं आपके पास तैयार रह रहूंगी। तो यहाँ से तो तैयारी करके गई अपनी, किसी को बोला नहीं, घर में सब ज्ञान में ही चलते थे, इसलिए उनको भी ऑब्जेक्शन नहीं होगा, ये तो मुझे पता था, लेकिन बोला नहीं क्लियर। तो जब पहुँचे, वही ग्रुप जो पहले मिला था मेरे साथ उस सेंटर से, राजौरी से, वही सब, तो सामने जब फिर मिलने की बारी आई तो अब वो जो नज़र थी, अब ये जो नज़र थी और वो जो नज़र थी, एक ही एनर्जी कि मैं जान गई आप कौन हो, मैं जान गई आप मुझे कितना प्यार करते हो। तो बाबा ने जब ये दृष्टि दी तो बाबा ने कहा कि बच्ची ने, बच्ची समझदार है, बच्ची ने बाप का इशारा समझा।
तो बच्चे, आपकी गीता पाठशाला छोटी हुई, अब आपके बेहद के घर में आ जाओ। बस ये बोला तो वो जो आँख बंद हुई, ऐसे लगा कि जैसे ज़मीन नहीं है और बस कहीं पर शरीर आप उड़ रहे हो, जिसको कहते एकदम अव्यक्त फरिश्ते की स्थिति कि कि सचमुच बाबा ने हमारी जो हद की बुद्धि है, हम हर एक चीज़ को अपने हिसाब से प्राप्त करना चाहते हैं। ये हमसे ऐसा बोले, ये हमसे ऐसा व्यवहार करे, ये हमको, हमने ये किया तो ये करे। तो भगवान ने हमेशा के लिए उस समझ को चेंज कर दिया, ईश्वरीय बुद्धि डाल दी कि ईश्वरीय बुद्धि प्रमाण ही हमारे सोच, कर्म, संबंध हो, और वो अपने से संबंध उसने जुड़वा दिया हमेशा के लिए। तो ये था। तो जब बाबा इस प्रकार से सब बच्चों को, अपने बच्चों को प्यार देते हैं, तो कई बार जो कहते हैं हम हम जो चाहते हैं वो भगवान ने नहीं दिया, लेकिन जो हमें देना चाहिए वो दिया। तो उसने उस समय की प्यास नहीं बुझाई, लेकिन जीवन भर के लिए उसने सागर में बिठा दिया, अपने प्यार के सागर में अपने साथ जुड़वा दिया। तो ये संबंध जो है जीवन साथी का संबंध, या भक्ति मार्ग में गायन करते हैं कि जिधर देखती हूँ तू ही तू है, वो कृष्णा के रूप में देखते हैं, लेकिन वास्तव में तो कृष्णा कृष्णा बना भगवान से प्यार करके, इतना आकर्षण मूर्त बना भगवान से प्यार करके, तो वो दिन ये था। फिर उसके बाद में एक एक संबंध जो है और जुड़ता गया, क्योंकि ये न, ये तो नशा चढ़ गया था, बहुत नशा चढ़ गया था, और जैसे कि खो गए। मीरा भी उसमें मिक्स कर लो, राधा भी मिक्स कर लो, क्या क्या कुछ नहीं, वो सारी स्थितियां मिक्स कर लो। लेकिन कुछ समय के बाद ये प्यार करा के, ये अनुभव करा के एक साल के बाद फिर तो सेंटर पर ही आ गए मधुबन से, फिर घर तो गए ही नहीं। फिर बाबा ने एक साल के बाद फिर ऐसे ही मिलन हो रहा था, तो क्योंकि मैं एकदम साइलेंस में रहती थी, सारा जहाँ भी जहाँ भी कुछ दिखाई पड़े काम करती थी, टॉप टू बॉटम सफाई करती रहती थी, क्योंकि और दूसरे सब सेवाधारी बिजी हैं, किसके पास समय होता है, कोई नया अगर आता है तो, और मुझे तो कुछ मालूम ही नहीं था मेरे आसपास कौन है, मैं तो भगवान के घर में आई हूँ, उस स्थिति में थी उस समय तक तो मैं।
तो एक साल के बाद फिर जब फिर सीज़न जैसे होता है बाबा से मिलने के लिए जब जाना हुआ, तो बाबा ने उस समय जो मुरली चलाई, पहली पहली उसमें बात, मैं उस समय भी सामने ही एकदम बैठी थी, पधरामणी होती थी तो हम तो पहले से ही बैठ जाते थे, तो चार बजे से बैठे थे तो दो घंटे अभी और थे, तो ऐसा ऐसा बस होता था और नशे में रहते थे। तो बाबा आई, फिर बाबा ने वैसे ही दृष्टि दी, तो फिर तो उड़ना शुरू हो जाते हैं ना, लेकिन जैसे बोलना शुरू किया कि आज बाबा मिलने आए हैं अपने बच्चों से ऐसे ऐसे, फिर बाबा ने कहा कि बच्चे गोप गोपी ही बने रहना है या पार्टनर भी बनना है। तो दृष्टि देते हुए जब बाबा ने कहा तो एकदम से जैसे कहते हैं ना, फिर वो सुई बदल जाती है, डायरेक्शन बदल जाती है, 360 डिग्री फिर बदल जाए। तो एकदम आया कि ओ my God, ये तो मैं बैठ के आंसू बहा रही हूँ, I love you, I love you, you love me, I love you, love you, so what next what, आगे क्या करना है, ठीक है लव तो हो गया। तो मुझे लगा अरे क्या क्या सिर्फ मैंने उसको कह दिया कि मुझे आपसे बहुत प्यार है, बस ऐसे मैं उस खुश खुश करती रहूँगी, यही लड्डू खिलाती रहूँगी क्या साजन को। तो ये जो बाबा ने पकड़ा, गोपी बने रहना है या पार्टनर भी बनना है, तो पार्टनर मतलब जो बोझ उठाए, जो शेयर होल्डर हो, मतलब जो उस प्रकार की आपका काम करने भी मदद करे। तो हालांकि सेवा में तो लग ही गए थे, सेवाधारी बन गए थे, लेकिन जैसे बाप विश्व कल्याणकारी है, सर्व आत्माओं के प्रति बाबा का संकल्प है, रहम दिल है, परोपकारी है, वो जो कॉन्शियसनेस थी, वो जो स्मृति थी, वो स्विच ऑन तो अभी नहीं किया था ना। देह अभिमान में भले नहीं थे, इस प्रकार के हद में भी नहीं थे, हद से भी बाहर आ गए, परिवार से निकल के ईश्वरीय सेवाधारी बन गए, लेकिन बाबा ने वो जो इशारा दिया, फिर उसके बाद गाड़ी बिल्कुल दूसरी स्पीड से चली, मतलब ये आंसू वाली कहानी बंद हो गई। वो जो बहते ही रहते थे वो ऐसा था, तो वो जैसे सारा का सारा जो स्नेह अंदर और शक्ति बाहर।
एकदम स्नेह जो है ऐसे हो गया कि अब मुझे वो प्यार को, दिल को हथेली पे लेके दिखाना नहीं है, देखो मैं भगवान से कितना प्यार करती हूँ, काम करके दिखाना है। क्योंकि बाबा ने जो मुझे जीवन दिया, उसका जो वो मुझे कैसे दिया, क्योंकि बाबा आया शरीर में, तो जिसने बाबा को शरीर दिया वो रियल में एक काम है ना, खाली गाना थोड़ी गाया, रियल में वो रथ ने भगवान की सेवा के लिए अपने जीवन को दिया, तभी तो जाके हम पैदा हुए। तो इसलिए मुझे भी अपने इस रथ को इतनी तरह सेवा में करना है। तो ऐसे ऐसे करके परिवर्तन तो बाबा ही स्टेप बाय स्टेप कराते चले गए, स्टेप बाय स्टेप जो करना है। मुरली, बाबा की दृष्टि, बाबा को बोल और फिर मुरलियाँ, इन सबने यहाँ तक लेकर के आया। ये आपका पहला प्रश्न था, है ना? हो गया पूरा?
हाँ जी, हाँ जी।
तो दूसरा था कि जब हम अभी के जो करंट सिचुएशन है उस सिचुएशन के प्रमाण हम जो सुनते हैं, बाबा के बोल ऑन स्क्रीन ऑनलाइन सुनते हैं या टेलीफोन पर सुनते हैं या अपने मोबाइल्स लेके बैठते हैं, टीवी पे देखते हैं, तो दुनिया जब बाबा ने हमें पढ़ाना शुरू किया तो भी उस दुनिया में तो नहीं पढ़ाना शुरू किया ना, संगम में ना, ईश्वरीय विश्वविद्यालय प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय संगम पर चल रहा है। कोविड कलयुग में आया है, संगम में नहीं आया। आप कहेंगे अरे कोई कोई बाबा के बच्चे भी, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि शरीर को, शरीर तो कलयुग में ही है ना, तो शरीर कलयुग में है, ऊपर नीचे उसके साथ हो सकता है, लेकिन ईश्वरीय पढ़ाई करने वाली जो आत्मा है उस पढ़ाई में परिवर्तन नहीं आया। पढ़ाने वाला भी वही पढ़ाई पढ़ा रहा है। बाकी हम इस शरीर को नहीं ले जा सकते, लेकिन पढ़ाई की विधि तो चेंज नहीं हुई है ना, समय भी चेंज नहीं हुआ है ना। चलो कोई करके किसी कारणवश आधा घंटा ऊपर नीचे कहीं पर टाइम हो भी गए हों, लेकिन हम तो ज़रूर बाबा की क्लास है वो, तो बाबा की क्लास का वातावरण हम बना के बैठें।
ज़रूर बहुत से ऐसे होंगे जिनके पास में अपना घर छोटा है, ऐसे सुनने का स्थान फ्री नहीं है, कोई और सदस्य हैं जो इस प्रकार से पढ़ाई में उनके साथी नहीं हैं, हो सकता है, लेकिन फिर भी जो मैं कर सकती हूँ अपनी विधिवत स्थिति को बना के एक घंटा बैठ करके दत्त चित्त हो करके, बस और कोई कर्म नहीं, क्योंकि पढ़ाई पढ़ने वाली आत्मा है, अगर उस समय और कर्म भी चलते रहते हैं तो फिर वो पढ़ाई सत्संग जिसको कहेंगे ना, वो सत्संग भक्ति वाला जो सत्संग होता है, भक्ति वाला सत्संग और ज्ञान की पढ़ाई में ये एक अंतर है। भक्ति प्रमाण सत्संग में ये रस ले लेंगे हम, सुनाई तो कहीं से भी दे जाएगा, चलो अभी बैठे थे अभी चले गए, फिर थोड़ा कुछ खा लिया मुंह में या थोड़ा किससे बात कर ली फिर आ गए, मुरली तो चल रही है ना, तो, तो भक्त रस तो मिलेगा, लेकिन रस पीने से, खाली वो रस पीने से अल्पकाल की वो जो एक घंटे तक ही शक्ति मात्र रहेगी, फिर सारा दिन जो शक्ति चाहिए, समस्याएं जो आएंगी, निर्णय जो लेने पड़ेंगे, तो उसमें प्रश्न है। और निर्णय तो आजकल बहुत सबको लेने पड़ रहे हैं, एक एक कदम पर ऐसी सिचुएशंस आ रही हैं कि हमको चेक करना पड़ता है चार प्रकार, क्योंकि मुश्किल निर्णय वो नहीं होता है जो गलत और सही के बीच में होता है, मुश्किल निर्णय वो होता है जो चार सही के बीच में होता है। चार ऑप्शंस हैं, सब सही ऑप्शंस हैं, अब उसमें से कौन सी ऑप्शन करें। तो ये जो माइंड फोकस हो जाए वो तो सुबह ऐसे बाबा से सुन के होगा। तो मैं समझती हूँ बहुत मेजॉरिटी तो ऐसे ही सुनते होंगे, लेकिन अगर कभी अभी कोई ऐसा नहीं कर रहा है तो ज़रूर ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर हम ऐसे फर्स्ट क्लास जिसको भगवान के डायमंड शाइनिंग स्टूडेंट्स की कैटेगरी में आना चाहते हैं, एक है शाइनिंग, शाइनिंग स्टूडेंट्स, एक है dim dim students, dim star होते हैं ना, दूर दूर वाले स्टार होते हैं, एक होते हैं shining star close to moon. तो मम्मा जैसा स्टार, बाबा जैसा चांद जैसा बनना है, चमकना है। आत्मा चमकती है जब रोज़ की पढ़ाई ऐसी हो जाती है। और कुछ?